पहुच पाते थे तब देव अदीदेव महादेव को याद करते थे कि शंकर हमें निर्णे तक पहुचा हमें निर्णे तक पहुचा हमें निर्णे तक पहुचा एक लोटा पानी एक बेलपत्र एक पुष्प एक चावल का दाना व्यक्ति के निर्णे को बजल देता है महारा उसका क्या भाव था वो क्या उसके किस्मत में कितना दुख लिखा हुआ था उस दुख को केवल उसका एक लोटा पानी उसको सुख की और ले जाता है